हेलो अच्छो मैं हूँ अजय सार आप सभी का मेरी यूटूब चैनल में वेलकम हैं आज हम क्लास 9 से exercise 5.1 का question number 2 देखेंगे solve the equation given below देखें 1,2,3 आपको तो homework मिला था अब यहाँ पर हम 4,5,6 बनाएंगे तो देखें अपना यहाँ पर 4 number में क्या है minus 7 plus 3t minus 9t equal to 12t minus 5 पहले यह t वाले terms को यहाँ पर solve कर लेंगे देखें एक है positive एक है negative इनको solve करेंगे तो क्या हो जागई है minus 7 as it is इसको solve करेंगे तो देखें bigger number आपका negative है तो solve करने एक बाद भी answer negative आएगा means minus 6t equal to 12t minus 5 अब देखें यह t और t वाले terms को हम one side कर लेंगे और जो number number वाले terms है उनको one side कर लेंगे तो आप यह minus 6t को as it is रहने देना यह 12t जो है right side में change होके left side में आएगा तो वो हो जाएगा minus ठीक और यह जो 7 minus 7 है यह change होके जब right side में जाएगा तो वो plus 7 हो जाएगा तो यहाँ पर लिखेगा minus 6t यह 12 जो है change होके इधर आया तो यह हो जाएगा minus 12t equal to minus 5 और यह change होके इधर आएगा तो plus 7 हो जाएगा तो प्लस 7 हो जाएगा ठीक है अब देखिए दोनों ही number negative है तो इस condition में क्या करते है minus sign, comma लेंगे और इनको add कर देंगे तो 6t plus 12t यह हो जाएगा minus 18t एक negative और एक positive और positive नमबर विगर है तो answer भी positive हो जाएगा इसका value हो जाएगा 2 यह है आदेखिए आपको t का value find करना है इस t का तो यह जो minus 18 है ना वो इस 2 के upon में आ जाएगा so t equal to 2 upon minus 18 2 1 जा 2, 2 9 जा 18 so देखिए आपके पास t का value आ जाएगा 1 upon minus 9 यह अपना t का value यहाँ पे निकल गया ठीक है अब आईए next वाला देख लेते हैं जो किया 5th number तो 5th number में आपके पास क्या है 3z minus 2 plus 5z equal to 2 पहले इस 3 का multiply कर देगे z से फिर minus 2 से तो यह हो जाएगा 3z minus 3 to the 6 plus 5z equal to 2 अब देखिए यह zz वाले terms जो है ना दोनों positive इनको add कर लेंगे 3z plus 5z यह हो जाएगा 8z minus 6 equal to 2 अब यह जो 2 है ना sorry minus 6 जो है वो right side में आ जाएगा so 8z equal to तो plus हो जाएगा वो तो 8z equal to 8 6 plus 2 8 हो जाएगा अब अपने को z का value find करना तो यह 8 इसके अब 1 में आ जाएगा so z equals to 8 upon 8 तो नों कर जाएगा value आ जाएगा 1 मतलग कि z का value है वो हो जाएगा 1 अब देखते हैं last वाला question तो देखिए last वाला अपने पास क्या है minus 2 bracket close x plus 4 equal to 8 यह ना यह देखते हैं अब last वाला है minus 2 plus x plus 4 equal to 8 x आप क्या गर ना bracket open कर देना वस minus 2 plus x plus 4 equal to 8 x देखिए एक है minus 2 और एक है plus 2 minus 2 और एक है plus 4 इन दोनों को आप solo करेंगे तो इसका value आ जाएगा 2 के equal ठीक है तो यह actual में हो जाएगा 2 plus x equal to 8 x अब आप क्या कर सकते हैं यह जो x है ना इसको आप change करके right side में ले जाना यह 2 को as it is रहने देना 2 as it is है 8 as it is है x जो है change होके right side में आगा तो यह हो जाएगा minus x so 2 equal to यह हो जाएगा 7 x अब आपको x का value चाहिए तो 7 जो है statement में लिखना है तो देखिए first में क्या है x plus 3 equal to 27 तो इसको आप statement में लिख सकते हैं 3 added of a number it gives 27 यह आप इसी को लिख सकते थे 3 added of a number we get 27 second second क्या है x upon 2 plus x equal to 18 तो इसको आप लिख सकते है adding half 1 by actual में यह जो x by 2 है इसको ऐसे भी लिख सकते थे कुछ ऐसे ठीक है तो यह half हो जागा 1 by 2 मतलब half adding half of a number to itself इसी से अपन add किया है na adding half of a number to itself gives 18 ऐसे लिखना फिर last वाला जो है x upon x plus 2 equal to 27 तो इसको आप लिख सकते है the denominator is एक होता है numerator एक होता denominator the denominator is 2 more than to numerator it gives 30 या इसी को आप other way में लिख सकते है if we add 2 in any number then divide the sum in case sum को divide करेंगे same number same number से मतलब की x से we get 30 तो इस प्रकार से आपको statement में लिखना रहेगा तो fourth question हमारे पास follow the equation तो इसमें से हम first देखते हैं first हमारे पास 6 plus 4 minus m equal to 8 3m plus 5 यह हमारा left hand side और यह हमारा right hand side है आईए इसको आप और simplify करते हैं और m का value find करने है अपने को actual में तो देखिए यहाँ पर first step में यहाँ पर हम इधर bracket open कर देंगे और यहाँ पर हम जो 8 का है ना इनसे multiply करते जाएंगे तो देखिए यह तो 6 as it is plus 4 minus m equal to 8 का अपन 3s m से multiply कर देंगे तो यह हो जाएगा 24m plus यह हो जाएगा 8 5s a 40 अब हम क्या कर सकते है और इसको simplify कर लेना तो यह तो हो जाएगा अपना 10 minus m equal to 24m plus 40 अब हम क्या कर सकते है जो mm वाले हैं उनको one side में कर लेंगे और number वाले terms को one side में अब क्या कीजिएगा यह जो minus 24m जो है यह change करके left side में आएगा तो यह हो जाएगा minus और यह जो 10 है यह change होके right side में आएगा तो यह हो जाएगा minus 10 यह minus m अपना as it is है 24M change होके left side में आगा तो यह हो जागा minus 24M equal to 40 as it is यह 10 जो था change होके इधार आएगा तो minus 10 हो जाएगा देखिए दोनों इनमबर negative negative हो तब क्या करते हैं minus sign common लेंगे इनको add कर देंगे यह M है मतलब 1M है तो यह मिलके हो जाएगा 25 minus 25M equal to 40 minus 10 यह हो जागा अपना 30 अब अपने को तो इस M का value चाहिए तो minus 25 जो है इस 30 के पॉन में आ जाएगा तो आप यहाँ पर लिखेगा M equal to 30 upon minus 25 देखिए 5 के table से कर जाएगे 5 5s and 5 6s तो आपके पास M का value आ जाएगा 6 upon minus 5 तो यह अपना M का value यहाँ पर निकल गया second number जो कि हमारे पास 2 K minus 5 plus 3 K equal to K plus 6 अब यहाँ पर हमारा जो variable है वो K है तो अपने को इस equation को solo करके K का value फाइंड करना है तो देखिए यहाँ पर हम फर्स चेप में का करेंगे 2 का multiply करेंगे पहले K से then minus 5 से तो यह हो जाएगा 2 K minus 2 5 10 plus 3 K equal to K plus 6 अब यह 2 K और यह plus 3 K मिलके हो जाएंगे 5 K minus 10 equal to K plus 6 अब के के वाले जो उनको हम one side कर लेंगे और number वाले को one side कर लेंगे तो आप क्या किज़ेगा यह जो right side में K है यह change हो के left side में आगा तो minus K हो जाएगा और यह जो minus 10 है left hand side में है यह change हो के right side में जाएगा तो यह plus हो जाएगा तो देखे यह तो K अपना 5 K as it is यह right side में जो K था change हो के left में आएगा तो यह हो जागा minus k equal to 6 as it is minus 10 जो है change होके right side में जाएगा तब यह plus 10 हो जाएगा इनको swallow कर लेते हैं तो 5k में minus कर देंगे k तो यह हो जाएगा k और यह तो हो जाएगा 16 अब k का value चाहिए तो 4 16 के upon में आ जाएगा so k equal to 16 upon 4 4 1 जा 4 and 4 4 जा 16 तो आपके पास k का value आ जाएगा 4 यह अपना answer आ गया बच्चो तो थर्ड यहाँ पे है 5p plus 4 bracket close 3 minus 2p equal to 2 plus p minus 10 simplify कर लेते हैं देखे यहाँ पे क्या कर जिएगा 4 का multiply कर देंगे इन से तो यह अपना 5 p as it is plus 4 3 the 12 minus 4 2 the 8 p equal to देखे इनको और इनको swallow कर देंगे एक है आपका positive एक है negative इसको swallow करेंगे तो answer आ जाएगा p minus 8 ठिक अब देखे यह p p वाले terms को पहले swallow कर लेंगे जो left hand side में है तो एक है अपना positive 5p और एक है आपका negative तो इनको swallow करेंगे तो यह minus 3p plus 12 equal to p minus 8 हो गया अब आपको p वाले terms को one side में कर लेना है तो यह minus 3p as it is रहने देना यह जो right side में p है change होके left side में आगा तो यह minus p हो गया minus 8 as it is और यह जो positive 12 था change होके right side में आगा तो यह हो जाएगा minus 12 minus minus है तो minus common ले लेंगे जब minus minus में रहता है तो minus and common लेते हैं और इनको add कर देते हैं यहाँ पे p मतलब 1p है 3p plus 1p मतलब की minus 4p हो जाएगा equal to यहाँ पर भी minus and common लेंगे इन दोनों को add कर देंगे तो यह अपना हो जाएगा 20 अब देखे right side में भी आपका जो answer value आया negative हो यहाँ पर भी negative है यह minus का sign दोनों cut जाएगा तब यह हो जाएगा 4p equal to 20 p का value चाहिए तो 4 जो है 20 के pawn में आ जाएगा 4 बन जा 4, 4, 5 जा तो देखे आपके पास p का जो value है वो आ जाएगा 5 यह अपना answer आ गया 4th वाला आप लोगों के लिए homework है इसे आप लोग बनाईएगा अभी हम 5 देखते हैं तो देखे ए 5 नंबर में है m minus m minus 1 upon 2 equal to 1 minus m minus 2 upon 3 देखे इस m के upon में कुछ नहीं है तो आप suppose कर लेना 1 इस 1 के upon में कुछ नहीं है तो suppose कर लेना 1 ठीक है वो इसलिए हमने suppose करें क्योंकि अब आप cross multiply करेंगे 2 का multiply इससे और इस 1 का multiply m minus 1 से करेंगे ठीक ऐसा ही same यहाँ पर भी as it is multiply करेंगे देखते हैं multiply करेंगे तो अब क्या हो जाएगा 2 का multiply करेंगे इस m से यह हो जाएगा 2m minus sign ना minus 1 का multiply m से होगा m इस minus sign का multiply होगा minus से तो actual minus minus हो जाएगा plus और 1 वन जा 1 और last में 1 का multiply 2 से करेंगे इनका आपस में multiply होता है तो 1 2 जा 2 equal to 1, 3 is a 3 1, 3 is a 3 फिर यह minus sign as it is 1 का multiply m से करेंगे m minus minus actually plus हो जाएगा और यह हो जाएगा 2, 1, 3 is a 3, अब देखें इनको simplify कर लेंगे यह अपने पास 2m minus m minus m मदलब 1m है, टिक तो इसको simply solve करेंगे तो यह हो जाएगा m और यह plus 1 upon 2, equal to यहाँ पे 3 और यह 5 इनको add कर लीजिए अब तो यह हो जाएगा 5 minus m upon 3 अब देखें यह 3 का multiply m plus 1 से होगा और इस 2 का multiply हम इससे कर देंगे, cross multiply हो रहा है ठीक है? देखें 3 का इससे कर देंगे तो यह हो जाएगा 3 m plus 1 equal to 2 का multiply हो जाएगा m 5 minus m से, अब multiply कर लेते हैं, individual 3 into m मतलब की 3 m plus 3 बनजा 3, 2 5s are 10 minus 2 m अब m, m वाले जो terms है उनको हम left side में रख लेंगे और जो number वाले terms है constant है, उनको right side में ही रहने देंगे तो यह जो minus 2 m है यह change होके left side में आएगा, तो वो plus 2 m हो जाएगा यह अपका 3 m as it is और यह change होके इदार आया तो plus 2 m equal to 10 as it is यह जो positive 3 था left hand side में था, change होके right में आगा तो minus 3 हो जाएगा तो यह 3 plus 2 कितना हो जाएगा 5 m equal to 7 आपको m का value चाहिए तो 7 5 जो है, इस 7 के upon में आजाएगा so m equal to 7 upon 5 यह आगे solve 1 आगे नहीं होगा simply pray नहीं कर पाएगा, यह ही अपना answer आएगा बच्चो पाएगा